नमस्कार, शो में आपका स्वागत है। नवीनतम घटनाक्रम में पुर्तगाली आज आम चुनाव में मतदान करने जा रहे हैं। दो दल जो दशकों से बारी बारी से सत्ता में रहे हैं, केंद्र में वामपंथी सोशलिस्ट पार्टी और केंद्र में दक्षिणपंथी सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी, जो दो छोटे सहयोगियों के साथ एक गठबंधन में चल रही है जिसे वह डेमोक्रेटिक अलायंस कहते हैं। दोनों पार्टियां भ्रष्टाचार के घोटालों से कलंकित हुई हैं। सोशल डेमोक्रेट्स को अभियान से ठीक पहले विशेष रूप से शर्मनाक झटका लगा जब पार्टी के दो प्रमुख अधिकारियों ने इस्तीफा दे दिया। चुनाव को राजनीतिक प्रतिष्ठान में जनता के विश्वास की परीक्षा के रूप में देखा जाता है और इसके परिणाम का देश की आर्थिक सुधार पर प्रभाव पड़ सकता है। नवीनतम जनमत सर्वेक्षणों से पता चलता है कि सोशलिस्ट पार्टी social डेमोक्रेटिक party से बहुत कम आगे है, लेकिन दौड़ बहुत करीब है। सभी को समायोजित करने के लिए मतदान केंद्र 12 घंटे से अधिक समय तक खुले रहने के कारण रिकॉर्ड संख्या में मतदाताओं के चुनाव में भाग लेने की उम्मीद है। आज देर शाम तक नतीजे आने शुरू होने की उम्मीद है, इसलिए अपडेट के लिए बने रहें।